आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर हम एक और अल्टरेटीव मेडिसिन को डिटेल में कवर करने जा रहे हैं जिसका नाम है रिफ्लेक्सोलॉजी यह बहुत ही अध्भूत तरीका है खुद को स्वस्त रखने का हो इस पूरे कोर्स को हम पार्टवाइस करके क बात के हतेली पर और पैर के तलवे पर जिससे हमें डिप रिलेक्शेशन मिलता है और यह हमारे बॉड़ी के खुद के हिलिंग पावर को स्टिमूलेट करता है उसे बढ़ाता है यह सेफ नैचुरल थेरेपी है यह हमारे बॉड़ी के इम्यून सिस्टम को बूश्ट करता ह है ताकि हमारे बॉड़ी फिजिकली फिट रह सके और हमारा माइन्ड सांथ रह सके यह दोनों ही चीजों को हिल करने में काम करता तो हम इसे कह सकते हैं यह holistic approach है body को heal करने का हमारे जो organs होते हैं, nerves होते हैं, glands होते हैं और body के other parts होते हैं इनका reflex point होता है हमारे हाथ के हतेली पर और pair के तलवे पर आगे side में और पीछे side में दोनों तरफ इसी तरीके से pair के तलवे में भी हम इसे जब press करते हैं तो इसकी वज़ा से हमें deep relaxation feel होता है जैसे एक example के लिए अगर किसी के सर में बहुत ज़्यादा दर्ध हो रहा है तो हमारे pair का जो big toe है मतलब बड़ा वाला जो अंगूठा है उसे हम press करेंगे उस देर तक उसे press करने के बाद आपको relax feel होने लगेगा सरदर्ध में तो आप समझते हैं जो हमारी right hand की हतेली है और right feet का तलवा है ये present करता है right part of the body को वैसे ही left hand की हतेली और left pair का तलवा represent करता है left part of the body को zone therapy के according हमारे पूरे body को 10 parts में divide किया गया है जिसके उपर भी मैं detail में discuss करूँगा आगे आने वाली videos में इन reflex point को press करने से जो हमारी body की imbalance है energy की वो balance हो जाती है इसलिए थोड़े से ही pressure apply करने से हमें fresh feel होने लगता है हमें relax feel होने लग जाता है reflexology कोई ऐसी therapy नहीं है जिससे बिमारी को diagnose किया जा सके बलकि ये एक ऐसी therapy है जिसमें हम body के खुद के healing power को बढ़ाते है जब हम reflex point को press करते हैं तो body के खुद का healing power बढ़ता है जैसे example के लिए समझते है जब हमारे सरीर के किसी भी part की हड़ी तूड जाती है तो क्या लगता है जो plaster हमने किया है वो उसे heal करता है या फिर उस हड़ी से निकलने वाला liquid उसे heal करता है obviously हमारे body की खुद की healing power ही उसे heal करती है बाहर से तो हमने बस उसे support दिया है उसी तरीके से reflexology में भी हम बाहर से point press करके body के खुद के healing power को बढ़ाते हैं तो आज की वीडियो में हमने देखा reflexology क्या है हम next वीडियो में फिर मिलेंगे reflexology के किसी other topic के साथ thank you